नमस्कार दोस्तों, मैं हूं vinod. Tally Prime की इस वीडियो सीरीज में आज हम आपको बताएंगे कि Tally Prime में Contra Voucher क्या है और उसमें ट्रांजैक्शंस कैसे रिकॉर्ड करते हैं। इसके पहले वाली वीडियो में पेमेंट वाउचर क्या है और उसमें ट्रांजैक्शंस कैसे रिकॉर्ड करते हैं ये बताया था, और उसके भी पहले रिसीव वाउचर वाली वीडियो में हमने आपको ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के तरीके को सरल और विस्तृत रूप से समझाया था। इसके अलावा हमने उसमें कंपनी के कंपनी फीचर्स और कॉन्फ़िगरेशन का भी उपयोग बताया था। यहाँ हम आपको ये भी बता दें कि यही तरीका सभी वाउचर के ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए है, इसलिए हमारा आपसे निवेदन है कि ट्रांजैक्शन को अच्छे से समझने के लिए उन वीडियोस को ज़रूर देखें। और एक बात ध्यान रखें कि आपको सिर्फ वीडियो देखने से फ़ायदा नहीं होगा। यदि आप इस वीडियो का सही लाभ लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिकल ज़रूर करें। अब सबसे पहले हम Contra Voucher को समझ लेते हैं। जब कैश अकाउंट से पेटी कैश, कैश अकाउंट से बैंक अकाउंट, बैंक अकाउंट से कैश अकाउंट या फिर बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में फंड ट्रांसफर किया जाता है तो उसके ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने के लिए इस वाउचर का उपयोग किया जाता है। इसे हम एक चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं। यहाँ महत्वपूर्ण बात यह है कि अभी हमने Contra Voucher में जो ट्रांजैक्शन बताए हैं उनमें कैश अकाउंट, बैंक अकाउंट दोनों ही हमारे हैं। इसमें बाहर की कोई भी पार्टी सम्मिलित नहीं है, यानी Contra Voucher में सिर्फ वे ट्रांजैक्शन आते हैं जिनमें देने वाले भी हम ही होते हैं और पाने वाले भी हम ही होते हैं। सरल शब्दों में हम कह सकते हैं कि इस वाउचर का उपयोग पैसा एक जेब से निकालकर दूसरी जेब में रखने के लिए किया जाता है। हमारा पहला ट्रांजैक्शन है कि 2 अप्रैल को हमने 20,000 स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में नगद कैश जमा किया। हमारा पहला सवाल है कि इस ट्रांजैक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं। ट्रांजैक्शन को ध्यान से देखें, यहाँ बैंक में नगद रुपया जमा किया गया है यानी कैश गया है, तो ये हुआ हमारा एक खाता। अब दूसरा खाता देखते हैं, कैश कहाँ गया है या कह सकते हैं कि कैश किसे दिया है, तो कैश बैंक में जमा किया गया है यानी दूसरा खाता हुआ बैंक अकाउंट का। अब दूसरा सवाल, खाते किस प्रकार के हैं? नकदी यानी कैश का खाता हुआ हमारा रियल अकाउंट और बैंक का खाता हुआ हमारा पर्सनल अकाउंट। अब तीसरा सवाल, कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट? तो बैंक में हमने रुपया जमा किया या कह सकते हैं बैंक को पैसे दिए, तो बैंक हुआ पाने वाला, बैंक अकाउंट पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल अकाउंट के लिए नियम है कि पाने वाले को डेबिट करो, यानी डेबिट द रिसीवर। तो यहाँ पर State Bank of India debit होगा। अब हम देखते हैं दूसरे खाते को, जो कैश का है और ये रियल अकाउंट है। और रियल अकाउंट के लिए नियम है कि जो वस्तु व्यापार में जाए उसे क्रेडिट करो, यानी क्रेडिट वर्ड्स गोज आउट। अब यहाँ पर जो चीज़ गई है वो है नकदी, यानी कैश अकाउंट। इसका मतलब ये हुआ कि कैश अकाउंट क्रेडिट होगा। तो चलिए इस ट्रांजैक्शन को टैली में रिकॉर्ड कर लेते हैं। यहाँ हमने टैली में अपनी कंपनी ओपन कर ली है। अब ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर लेते हैं। अभी हम गेटवे ऑफ टैली पर हैं। यहाँ हमें ट्रांजैक्शंस के अंतर्गत वाउचर्स के अंदर जाना होगा और उसके लिए कीबोर्ड से वी प्रेस करें। देखिए राइट साइड में सभी वाउचर्स के नाम और उसके आगे उनके शॉर्टकट्स दिखाई पड़ रहे हैं। Contra Voucher के लिए F4 की प्रेस करें। ये देखिए ऐसा करते ही contra voucher creation window open हो गई है। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात का ध्यान दें कि जिस तारीख में कोई ट्रांजैक्शन होता है टैली में उसी तारीख में उसे रिकॉर्ड किया जाता है। हम जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करना चाहते हैं वो 2 अप्रैल का है, तो यहाँ पर आपको F2 प्रेस करना है। ऐसा करते ही आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने वाउचर डेट दिखाई देगी। आप अपने हिसाब से जो भी डेट पर ट्रांजैक्शन कर रहे हैं वो डेट आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे हमारे केस में अभी जो हमारी डेट है वो यहाँ पर 2 अप्रैल ही आ रही है, तो हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। अब यहाँ पर आप देखेंगे हम पर्टिकुलर्स में यहाँ पर आ चुके हैं और उसके नीचे आप देख सकते हैं सी आर यानी क्रेडिट आपको दिखाई पड़ रहा है। साथ ही राइट साइड में आप देखेंगे यहाँ पर आपको लेजर ऑफ लिस्ट अकाउंट दिखाई पड़ रहा है। इस लिस्ट में महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पर सिर्फ वे ही लेजर्स दिखाई पड़ते हैं जो बैंक से और कैश से संबंधित होते हैं, क्योंकि Contra Voucher में इन दोनों के बीच जो भी ट्रांजैक्शंस होते हैं केवल वही रिकॉर्ड किए जा सकते हैं। क्रेडिट में हम कैश अकाउंट को सेलेक्ट कर रहे हैं। देखिए ऐसा करते ही क्रेडिट में जो बैलेंस है वो आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। इसके बाद हम यहाँ पर अमाउंट में बीस हज़ार रुपये टाइप कर लेते हैं, लेकिन अभी हम आपको कुछ समझाना चाहते हैं इसलिए हम यहाँ पर बीस हज़ार की जगह एक लाख बीस हज़ार रुपये टाइप कर रहे हैं। ये देखिए ऐसा करते ही नीचे नेगेटिव कैश की वार्निंग आ रही है और जितना अमाउंट कम है उतना बैलेंस भी आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। ध्यान दें कि हमारे पास जो कैश अकाउंट का बैलेंस है और ट्रांजैक्शन में हम जो अमाउंट रिकॉर्ड करने जा रहे थे ये उन दोनों का डिफरेंस है। कहने का मतलब ये है कि यदि आप ये ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आपके बुक में इतना कैश और होना चाहिए। बैलेंस आपका जितना कम है वो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, लाल रंग में आपको यहाँ पर करंट बैलेंस में दिखाई पड़ रहा है। यदि आप इस तरह की वार्निंग के बाद भी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करने की प्रोसेस वैसे ही रहेगी जैसा हम आपको आगे बताएंगे। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखें, यदि आप चाहते हैं कि ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते समय नेगेटिव बैलेंस होने के बाद भी नेगेटिव कैश की वार्निंग ना आए तो उसके लिए आपको अपने कीबोर्ड से F12 की प्रेस करना होगा और यहाँ पर आपको वार्न और नेगेटिव कैश बैलेंस को नो कराना होगा।
नो करने के बाद आप इसे एंटर करके यहाँ पर सेव कर देंगे तो नेगेटिव कैश की वार्निंग आपको दिखाई नहीं देगी। हम ऐसा नहीं चाहते हैं, इसलिए हम स्कैप करके बाहर जा रहे हैं। हमें यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार की जगह पर बीस हज़ार ही चाहिए, तो हम यहाँ पर बैक स्पेस की प्रेस करके यहाँ पर बीस हज़ार टाइप कर लेते हैं। एंटर प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं आपका कर्सर यहाँ पर डीआर पर आ चुका है और नेगेटिव बैलेंस भी यहाँ से हट चुका है। इसके बाद आगे बढ़ने के लिए आप यहाँ पर एंटर प्रेस करें। यहाँ पर हमें बैंक अकाउंट यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को डेबिट करना है, तो उसके लिए हमें यहाँ पर बैंक का लेजर क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पर हम क्रिएट वाले ऑप्शन पर जाएंगे या फिर आप अपने कीबोर्ड से ऑल्ट सी प्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम ऑल्ट सी प्रेस करते हैं और यहाँ पर State Bank of India type कर लेते हैं। एंटर करके इसे बैंक अकाउंट में डाल लेते हैं और उसके बाद इसकी सभी डिटेल्स को फिल करके इसे सेव कर लेते हैं। ये देखिए, ऐसा करते ही जो राशि हमारी क्रेडिट में लिखी थी वही राशि यहाँ पर डेबिट में आपको दिखाई पड़ रही है। इसके बाद एंटर प्रेस करें, आपके सामने यहाँ पर बैंक एलोकेशन विंडो दिखाई देगी। यहाँ पर भी आपको एंटर प्रेस करना है। ऐसा करते ही आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने कैश डिनोमिनेशन विंडो रिप्रेजेंट हो जाएगी और यहाँ पर अगर आप अमाउंट दिखाना चाहते हैं यानी आप रुपीस दिखाना चाहते हैं कि आपने कितने कितने के नोट अपने बैंक अकाउंट में जमा किए हैं, तो आप यहाँ पर दिखा सकते हैं, उसे डाल सकते हैं। हम यहाँ पर एंटर एंटर करके इसको सेव कर देंगे। हम वापस से Contra Voucher क्रिएशन विंडो पर पहुंच जाएंगे और यहाँ पर आपको अपनी नरेशन टाइप कर लेनी है। यहाँ पर आप देखेंगे हमने नरेशन में लिखा है bank bank account open in SBI with rupees twenty thousand cash. इसके बाद हम इस विंडो को एक्सेप्ट कर रहे हैं और अब देखते हैं दूसरा ट्रांजैक्शन। इकतीस मई को हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से चेक द्वारा पाँच हजार रुपये नगद कैश निकाले। अब इसमें हमारा सबसे पहला सवाल है कि इस ट्रांजैक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते कौन से हैं। ट्रांजैक्शन को ध्यान से देखें, यहाँ पर चेक के माध्यम से बैंक अकाउंट से पैसे निकाले गए हैं, तो यहाँ पर बैंक हुआ पहला खाता। अब दूसरा खाता देखते हैं, बैंक से नकदी निकाली गई तो कैश हुआ हमारा दूसरा खाता। अब आता है दूसरा सवाल कि खाते किस प्रकार के हैं। बैंक का खाता हमारा पर्सनल अकाउंट है और कैश का खाता हमारा रियल अकाउंट है। और अब हमारा तीसरा सवाल कि कौन सा खाता डेबिट होगा और कौन सा क्रेडिट। बैंक अकाउंट हमारा पर्सनल अकाउंट है और पर्सनल अकाउंट का नियम है कि देने वाले को क्रेडिट करो, यानी क्रेडिट द गिवर। अब यहाँ पर हमने बैंक से पैसे निकाले हैं, यानी बैंक ने हमें पैसे दिए हैं, यानी देने वाला हुआ बैंक। इसका मतलब बैंक अकाउंट क्रेडिट होगा। और अब देखते हैं दूसरा खाता जो हमारा कैश का है और कैश अकाउंट हमारा रियल अकाउंट है और रियल अकाउंट के लिए नियम है कि जो वस्तु व्यापार में आए उसे डेबिट करो, यानी डेबिट वर्ड्स कम्स इन। इसका मतलब ये हुआ कि कैश अकाउंट डेबिट होगा। हमने बैंक से रुपया निकाला है, मतलब बैंक का बैलेंस कम होगा, हमारे पास कैश आया है, मतलब कैश अकाउंट का बैलेंस बढ़ेगा।
तो आइए अब टैली में इस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर लें। अभी हमारे सामने Contra Voucher खुला हुआ है और यहाँ पर F2 प्रेस करके वो तारीख डालें जिस तारीख पर हमें ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करनी है। यहाँ क्रेडिट में हमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर अमाउंट टाइप कर दें। के बाद एंटर प्रेस करें। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे आपके सामने बैंक एलोकेशन विंडो दिखाई देगी। इसके बाद आपको स्पेस बार प्रेस करना है। यहाँ पर आप अपनी ट्रांजैक्शन टाइप को सेलेक्ट करें और उसके बाद एंटर प्रेस करें और उसके बाद पूछी गई सभी जानकारी को यहाँ पर फिल कर दें और उसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस कर दें और उसके बाद हम वापस से Contra Voucher क्रिएशन पर आ गए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें डी आर यानी डेबिट दिखाई दे रहा है। इसके बाद आगे बढ़ने के लिए एंटर प्रेस करें। या डेबिट में हमें कैश को सेलेक्ट करना होगा, एंटर प्रेस करें। देखिए ऐसा करते ही हमने जो राशि क्रेडिट में लिखी थी वो अपने आप यहाँ पर डेबिट में आ जाएगी। अब यहाँ पर ट्रांजैक्शन का संक्षिप्त विवरण यानी नरेशन टाइप कर दें। अब एंटर प्रेस करते इस वाउचर को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लें। आइए अब शॉर्ट में एक ट्रांजैक्शन और रिकॉर्ड कर लेते हैं। 1 जून 2023 को हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चेक नंबर एक दो तीन चार पाँच छः डेटेड 1 जून 2023 से रुपए 5000 एक्सिस बैंक में ट्रांसफ़र किए। आप देख सकते हैं इस ट्रांजैक्शन में प्रभावित होने वाले दो खाते हैं। पहला है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और दूसरा है एक्सिस बैंक। ये दोनों ही खाते बैंक के हैं जो कि पर्सनल अकाउंट है। गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के अनुसार स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का खाता क्रेडिट होगा और एक्सिस बैंक का खाता डेबिट होगा। आइए अब इस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर लेते हैं। F2 की प्रेस करके तारीख 1 जून कर लेते हैं। क्रेडिट में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेलेक्ट कीजिए और अमाउंट डालिए। एंटर प्रेस करें। एंटर प्रेस करते ही आप देखेंगे आपके सामने बैंक एलोकेशन विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर स्पेस बार प्रेस करें। इसके बाद ट्रांजैक्शन टाइप सेलेक्ट करें। इसके बाद इंस्ट्रूमेंट नंबर में चेक नंबर डालें। इंस्ट्रूमेंट डेट में वाउचर की तारीख आ रही है और यही तारीख हमारे चेक की भी है। आगे बढ़ें, डेबिट में एक्सिस बैंक को सेलेक्ट कीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एक्सिस बैंक का लेजर हमने नहीं बनाया हुआ है, तो हम एक्सिस बैंक का लेजर बना लेते हैं। यहाँ पर ऑल्ट सी प्रेस कीजिए, बैंक का नाम लिखिए, एंटर प्रेस करते हुए इसे अंडर ऑफ बैंक अकाउंट डालिए। बाकी फर्दर डिटेल्स फिल करने के बाद इसे कंट्रोल ए करके सेव कर दीजिए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो वैल्यू हमने क्रेडिट साइड में लिखी थी वो अपने आप यहाँ पर डेबिट साइड में आ गई है। और इसके बाद एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर से बैंक एलोकेशन विंडो आपके सामने रिप्रेजेंट हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने पहले जो इन्फॉर्मेशन दी थी वो सभी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें बैंक का नाम देना होगा जिस बैंक का ये चेक है। तो यहाँ पर आपको स्पेस प्रेस करना है और यहाँ पर स्पेसिफाई बैंक नेम को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अपना बैंक नेम टाइप कर देना है जिस बैंक का ये चेक है। तो हम यहाँ पर टाइप कर रहे हैं state bank of India. Bank का नाम टाइप करते हुए एंटर प्रेस करें।
नीचे नरेशन टाइप करते हुए इस विंडो को यहाँ पर एक्सेप्ट कर लीजिए। आप देख सकते हैं हमने नरेशन यहाँ पर टाइप कर लिया है। एंटर प्रेस करते हुए आप इसे एक्सेप्ट कर लीजिए। इससे पहले वाली वीडियो में हमने आपको पेमेंट वाउचर और रिसिप्ट वाउचर के बारे में बताया था और इस वीडियो में हमने आपको Contra Voucher के बारे में बताया है। संभवतः आपने इन तीनों ही वाउचर में एक बात का ध्यान दिया होगा कि इन सभी वाउचर का संबंध कैश और बैंक से होता है और इसके पहले वाली वीडियोस में हमने आपको परचेज वाउचर, सेल वाउचर में ट्रांजैक्शंस को कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं ये भी बता चुके हैं। और उससे पहले हमने आपको बताया था कि आप stock group, stock item, unit of measures को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अभी हमने जो भी ट्रांजैक्शंस यहाँ पर रिकॉर्ड की हैं हम उन्हें डेबुक में कैसे देख सकते हैं, आइए जान लेते हैं। डेबुक में जाने के लिए आपको स्केप करके बाहर आना होगा। गेटवे ऑफ टैली पर आने के बाद यहाँ पर आपको डेबुक को सिलेक्ट करना होगा। डेबुक को सिलेक्ट करते हुए आप यहाँ पर देखेंगे अभी हमने जो रिसेंटली ट्रांजैक्शन की है वो ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। इससे पहले भी हमने यहाँ पर तीन ट्रांजैक्शंस को टोटल रिकॉर्ड किया है, तो वो सभी ट्रांजैक्शंस कैसे हमें दिखाई देंगी इसके लिए आपको यहाँ पर F2 प्रेस करना है और F2 प्रेस करते हुए स्पेस बार दबाना है, जिससे आपको सभी डेट को यहाँ से क्लियर कर लेना है और उसके बाद एंटर प्रेस करना है। जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी जितनी भी ट्रांजैक्शंस आपने रिकॉर्ड की हैं वो सभी ट्रांजैक्शंस आपके सामने यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। इसके बाद आप ऑल्ट F1 की मदद से डेबिट और क्रेडिट यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप Tally Prime के अंदर Contra Voucher Entry पास कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।